जहानाबाद में ये वीकेंड काफी हलचल भरा रहा, जहां जहानाबाद में शनिवार को आरएलएसपी के प्रदेश उपाध्यक्ष गोपाल शर्मा ने अपने समर्थकों के साथ लोजपा को झटका देते हुए कांग्रेस का हाथ थाम लिया। इस दौरान टाउन हॉल में आयोजित कार्यक्रम में कांग्रेस के चुनाव अभियान समिति के अध्यक्ष पूर्व केंद्रीय मंत्री अखिलेश प्रसाद सिंह की मौजूदगी में गोपाल शर्मा ने अपने समर्थकों के साथ कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण की और इस मौके पर पूर्व केंद्रीय मंत्री अखिलेश प्रसाद सिंह ने कहा कि पार्टी के ये पुराने कार्यकर्ता हैं। राहुल गांधी की नीतियों की वजह से लोगों का अब कांग्रेस पर भरोसा बढ़ता जा रहा है और इस वजह से पुराने साथी फिर से संगठन से जुड़ रहे हैं और संगठन को मजबूत कर रहे हैं। कार्यक्रम के दौरान नीतीश सरकार पर जमकर निशाना साधा गया।
निश्चित रूप से मजबूती मिलेगा और गोपाल जी तो अपना पुराने परिवार में वापस आए हैं, घर घर वापसी है, तो कौन है तो पहले से भी यहीं थे उनके पिताजी सब लोग, और निश्चित रूप से अब गए थे तो हम लोगों की थोड़ी कमजोरी थी, अब आए हैं तो मजबूती होगी।
वहीं शनिवार को विधायक सुदय यादव ने आरजेडी के भावी कार्यक्रम को लेकर महागठबंधन के स्थानीय पार्टी पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की और आगे की रणनीति पर विचार विमर्श किया गया। इस दौरान सभी महागठबंधन के सदस्यों ने सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित किया और 30 तारीख को विशेष तौर पर आरजेडी द्वारा आहूत किए गए मानव श्रृंखला को किस तरह से सफल बनाया जाए और अधिक से अधिक लोगों को इस मानव श्रृंखला से जोड़ा जाए, इस पर रणनीति बनी।
हमारे नेता आदरणीय तेजस्वी यादव के आह्वान पे महागठबंधन के साथी यहाँ बैठ करके विमर्श कर रहे हैं और मुख्य है हम लोगों का कि 30 तारीख को जो मानव श्रृंखला लगाना है महागठबंधन के साथियों के साथ करके और राज्य और देश में जो बेईमान सरकार स्थापित है उसको हम लोग बताने का काम करेंगे। सब लोग त्राहिमाम है, बातों को लेकर के हम लोग आज तैयारी कर रहे हैं।
मखदुमपुर प्रखंड के सुगांव खेल मैदान में जिला स्तरीय चल रहे सद्भावना फुटबॉल टूर्नामेंट जहानाबाद का दूसरा सेमीफाइनल मैच मखदुमपुर के सुगांव खेल मैदान पर संपन्न हुआ। इस मैच में शहीद मिथिलेश शिवचन फुटबॉल क्लब एनवा और टाउन क्लब एरोड्राम जहानाबाद के बीच जोरदार भिड़ंत देखने को मिला। कार्यक्रम का उद्घाटन राजद नेत्री शाहीन तारीक और सुगांव पंचायत के सरपंच संतरा कुमारी सिन्हा ने खिलाड़ियों का परिचय प्राप्त कर किया। शाहीन तारीक ने फुटबॉल को किक लगाकर मैच का उद्घाटन किया। इस दौरान खेल मैदान में दर्शकों की अच्छी खासी भीड़ देखने को मिली। मध्यांतर से पहले ही जहानाबाद टाउन क्लब की टीम ने दो गोल की बढ़त बना ली थी। एनवा की टीम भी जबरदस्त खेल का नजारा दिखाते हुए मध्यांतर के बाद खेलते हुए टीम ने एक गोल और दागकर एनवा के खिलाड़ी पर दबाव बना दिया, जिसके बाद टाउन क्लब जहानाबाद की टीम तीन गोल से मैच पर शानदार जीत दर्ज करने में कामयाब रही।
और इसी आधार पर टीम फाइनल में पहुँच गई। समिति के संयोजक राजीव कुमार रंजन ने बताया कि टूर्नामेंट का फाइनल मैच 26 जनवरी को जहानाबाद के गांधी मैदान खेला जाएगा। मखदुमपुर से जहानाबाद न्यूज के लिए श्यान की रिपोर्ट। जहानाबाद के गांधी स्मारक इंटर विद्यालय में होमगार्ड को लेकर सिपाही भर्ती परीक्षा का आयोजन किया गया। रविवार को एक पाली में हुई परीक्षा में कोरोना संक्रमण को लेकर प्रभावी दिशा निर्देशों का पालन करते हुए परीक्षार्थियों को केंद्र के अंदर दाखिला मिला। इस दौरान परीक्षार्थियों की कड़ाई से जाँच पड़ताल की गई ताकि परीक्षा को कदाचार मुक्त वातावरण में संपन्न कराया जा सके। हालाँकि इस दौरान एक व्यक्ति जो किसी और के लिए परीक्षा देने का प्रयास कर रहा था, उसके पकड़े जाने की सूचना प्राप्त हुई है। सभी परीक्षार्थियों ने शांतिपूर्ण और कदाचार मुक्त माहौल में परीक्षा दी।
सिपाही भर्ती परीक्षा है होमगार्ड का। आज एक ही पाली में है। गांधी स्मारक इंटर विद्यालय तेरह सौ पाँच केंद्र संख्या चार सौ अस्सी बच्चे की यहाँ पे सीट है। Doctor Sita Kumari, principal cum C S.
Weekend में जहानाबाद में सूरज की आँख मिचौली ने लोगों को काफी परेशान किया। एक दिन धूप निकला तो ठंड में कमी आई, दूसरे दिन सूरज ने गच्चा दे दिया और काफी कुहासा भी देखने को मिला। जहानाबाद में वीकेंड लोगों ने कपकपाते हुए बिताया। इस दौरान सड़क किनारे अपनी व्यवस्था के साथ ही प्रशासनिक प्रबंध भी लोगों के लिए काफी मददगार साबित हुआ। विभिन्न दुकानों, चौक चौराहों पर लोग इस ठंड से राहत पाने के लिए अलाव का सहारा लेते नजर आए। इस दौरान कामकाज की गति भी काफी ठप रही। जहानाबाद न्यूज के लिए वीरभद्र सिन्हा उर्फ गप्पू की रिपोर्ट। 23 जनवरी को स्थानीय एसएन सिन्हा कॉलेज जहानाबाद सभागार में राष्ट्रीय सेवा योजना के तत्वाधान में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती मनाई गई। इस मौके पर कार्यक्रम संयोजक प्रोफेसर ओम प्रकाश वर्मा ने राष्ट्रीय सेवा योजना से जुड़े छात्र छात्राओं के समक्ष नेताजी के संघर्षपूर्ण जीवन से सीख लेने और राष्ट्र की सेवा करने की प्रेरणा दी। पूर्व प्रभारी प्राचार्य प्रोफेसर डॉक्टर उमाशंकर सिंह ने भी वर्तमान सरकार का उनके जन्मदिन को पराक्रम दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा को सराहनीय बताया। कार्यक्रम में डॉक्टर अख्तर रोमानी, मोहम्मद इंतखाब आलम, डॉक्टर अनिल कुमार सिंह, गीता कुमारी, जन्मेजय कुमार, राजीव नयन, ब्रजेश कुमार, रास नारायण भगती और अन्य लोग उपस्थित थे। 26 जनवरी को जहानाबाद में गणतंत्र दिवस के अवसर पर बैडमिंटन मैच का आयोजन किया जाना है। इसी को लेकर स्थानीय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में बैडमिंटन प्रतियोगिता के आयोजन से पहले अभ्यास मैच का आयोजन किया गया, जिसका शुभारंभ डीएम नवीन कुमार ने दीप प्रज्वलित कर किया। मौके पर डीएम ने कहा कि अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए खेलकूद का बहुत अहम योगदान है। मैच में सभी पदाधिकारियों द्वारा बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया गया। बता दें कि बैडमिंटन मैच सह अभ्यास सत्र का आयोजन सोमवार को भी शाम में किया जाएगा और मुख्य प्रतियोगिता 26 जनवरी को होगी। कार्यक्रम में उप विकास आयुक्त, अपर समाहर्ता, अनुमंडल पदाधिकारी सहित कई अन्य पदाधिकारी मौजूद रहे।
स्थानीय ठाकुरबाड़ी अवस्थित जननायक कर्पूरी अनाथालय प्रांगण में जिला राजद ने जननायक कर्पूरी ठाकुर का संतानवेवां जन्म दिवस मनाया। इस मौके पर राजद नेताओं और कार्यकर्ताओं ने उनके आदर्शों पर चलने का संकल्प लिया। कार्यक्रम को संबोधित करने वालों में सदर विधायक सुदय यादव, मखदुमपुर विधायक सतीश दास, जिला महासचिव परमहंस राय, प्रवक्ता डॉक्टर शशि रंजन और पप्पू यादव और अन्य नेता और कार्यकर्ता मौजूद रहे। कार्यक्रम की अध्यक्षता जिलाध्यक्ष महेश ठाकुर ने की। 24 जनवरी कर्पूरी जयंती के अवसर पर जहानाबाद जेडीयू कार्यालय में कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें पार्टी के जिलाध्यक्ष चंदेश्वर बिंद, पार्टी के जिला युवा अध्यक्ष अमित कुमार पप्पू, जिला युवा उपाध्यक्ष संजय चंद्रवंशी भोलाजी, युवा सचिव सूरज कुमार चंद्रवंशी, प्रखंड अध्यक्ष प्रेम कुमार पप्पू, जेडीयू के अन्य कार्यकर्ताओं और नेताओं ने कर्पूरी जयंती के अवसर पर उनकी तस्वीर पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित किया। इधर लोजपा नेता हेमंत शरण और कुंदन शर्मा के नेतृत्व में निजी रेस्ट हाउस में जननायक कर्पूरी ठाकुर का जन्म दिवस मनाया गया। मौके पर हेमंत शरण ने कहा कि कर्पूरी ठाकुर ने अपने राजनीतिक जीवन को जनसेवा के रूप में समर्पित किया था और हम भी उनके पदचिन्हों पर चलेंगे। इस मौके पर दलित सेना के छोटे लाल पासवान, सनी चौहान, युवा कार्यकर्ता शशांक शर्मा सहित दर्जनों लोग मौजूद थे। वहीं रालोसपा पार्टी कार्यालय में पार्टी अध्यक्ष पिंटू कुशवाहा की अध्यक्षता में पूर्व मुख्यमंत्री जननायक कर्पूरी ठाकुर की संतानवीं जयंती के अवसर पर समारोह का आयोजन किया गया। इस दौरान पार्टी के नेताओं ने उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित की। समारोह में प्रदेश उपाध्यक्ष जोगिंदर प्रसाद सह राम प्रवेश प्रसाद, सरवन कुमार समेत अन्य लोग मौजूद थे।